नमस्कार दोस्तों मैं सोनू और आप देख रहे हैं टेक्निकल सोनू टेक चैनल दोस्तों आज मैं आपको यह वाटर टैंक इंस्टाल करना सिखाऊंगा यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं यह 500 लिटर का वाटर टैंक है तो अभी दोस्तों इस टैंक में होल को कैसे बनाया क्लिक किजिए ताकि मेरी आगे नवाली सभी नई वीडियो का नोड़ फिकेसन आप तक पहुंचे और आप से कोई भी अपडेट मिशना होने पाए तो दोस्तों अब चलिए यहां पर मैं आपको यह जो 500 का दोस्तों वाटर टैंक है इसको इंस्टाल करना सिखाता हूं इंस् से एहां पर होल बना सकते हैं लेकिन दोस्तों जिस एघ् financier मा कहीं कहीं पर लाइट नहीं होता है तो इस ताइं दो वह फेल हो जारा और सबसे जो आसान तरीका यहां पर बनाना हो उसके पर प्लेंगे और उसके बाद है होल करेंगे मेरे कंडीसर में दोस्तों आभी देखें यहां पे मुझे एक इंच का दो होल बनाना है और सबयाया इंच आट लिट्ट इसके लिए सवatork बनाना ना ठीक है और यह एक दो रहेगा एक मोटर का इनलेट हो गया और एक एक into वाला सब्सक्राइब तो टोटल अभी तीन होल बनाऊंगा मैं एक सवा का दो एक इंच का होल बनाने के लिए जी आई-पाइप से होल करेंगे यहां पे अब दिखें यहां पर कियों इसको गर्म किया गया है और दिखें इसको यहां यहां से दोस्तों ये दो इंच ऊपर ही होल करेंगे ठीक है दो इंच नीचे जगा छोड़ देड़ना है ताकि यहां पर जो भी कच्छड़ा स्टोर रहरे वो सब नीचे बैठ जाए दो इंच ऊपर करेंगे यह दिखें अभी यहां पे सवा इंच वाल 허ол है यह हो गया है इस यह गर्म हो गया है अब यहां से होल करेंगे थोड़ा सा उपर बस ठीक है अब देखिए अभी यहां पर हो गया अभी खोल यहां पर बनाएंगे अब देखिए इसको मैं प्रॉपर साफ कर लिया अच्छी तरह साफ करना है नहीं तो टैंक निकतर अगर ठीक से बैठेगा नहीं तो फिर पानी का रिसा होगा इस वाद का ध्यान रखिए ठीक है इसलिए होल करने के बाद जो भी बाबरी बनता है उसको प्रॉपर साफ करने के बाद बाबरी बनता है अगर आप एंटल ग्राइंडर से भोल करेंगी तो फिर यह बाबरी वगर है नहीं बनता है होल विल्कुल केलियर होता है टीक है इसको साफ कर लेना है आप हो गया है अब यहां पे टेंक कनेक्टर को लगाएंगी अब देखिए यहां पर प्लेया अब एक आदमी इसके अंदर भु dehydrated को कि अरप यह संसे करें करें और दिखाय दराइब ने अब अब अंदर से उसको टाइट करेंगे यह वासर और यह नट को अब दूस्तों अंदर से नट को लगा दिया गया है उसके बाद यहां से इसको टाइट कर लेंगे ठीक है देखिए टाइट हो गया ज्यादा टाइट नहीं करना है वहना यह भी फेल हो जाएगा अब दूस्तों दिख सकते हैं यहां पे कंडिक्टर फूरा यहां पे लग चुका है और इसको ऊपर चडाएंगे जहां पर इसको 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 इंस्टाल करना है आप लोग वीडियो में लाश्ट करें रहें देखते रहें कैसे स्कों इसको सरॉकर करोंगा सब कुछ मैं आपको यहां पर explain करूंगा कि दोस्तो एयर पाइप को कहां से ख़ड़ा किया जाए क्योंकि पानी का जो प्रेसर होता है दोस्तो वह एर पाइप पे ही depend होता है ठीक है बीच में जो एयर आता है और रुक रुक के पानी आता है साथ में एयर भी आता है तो यह बाइब को उपर चड़ाल करना मैं आपको सिखाता हूं अब देखे दोस्तो टेंक को मैं उपर ले लिए हूं जहां पर मुझे इसको इसको ऐख करना है वहां पर इसको मैं रख दिया हूं ठीक है अब इसको में fit करना आपको सिखाऊंगा और दोस्तों जो बाथरूम से outlet निकल के आ रहा है वो सवाइंच वाला देखे यहाँ पे हैं यह जो दिख रहा है यह सवाइंच का outlet है टैंक में connect होगा और यह जो एक इंच वाला आप देख रहे हैं यह इनलेट वाला connection है यह टैंक क अब दोस्तों क्या करना है सबसे पहरे लगाना है यहां पर लगाना है ठीक है और इसको एकदम बिल्कुल करीम में लगाओं क्योंकि यह महगा है अगर आप zero space पर fitting करेंगे तो फिर अगर कट के repair करना हो तो यह खराब हो जाएगा इसलिए यहां पर गैप रखेंगे हम से क चार से छेंज का गयप रखेंगे डिख्यार इसको कटकर लिया और ऐसां अगर बारीकी से यहां पर कि सॉल्वेंट लघायी जाता है यह बाल बाल में महंगा भी होता है और देखें अगर आप गलत तरीके से इसमें सालिवेंट में लगाएंगे तो दूटक्दक बंद करन यह देखिए इसमें नहीं लगना चाहिए अगर इसमें लगेगा ना तो ठीक से बंद नहीं हो पाएगा लेकिन हलका फुलकल लगी जाता है उसका भी सॉलुसन अभी में बता रहा हूं आपको क्या करना देखिए इसको इस तरह से लगा दिया अब इसको यहां पर देखिए अब यहां पर सॉल्वेंट हमने लगा दिया इधर भी इधर भी अब देखिए अब क्या करना आपको हलका फुलकल अगर बाल में लग जाता है तो यह पकड़ लेगा अगर आप इस तरह से बंद हुआ ही अगर रहने देंगे तो देखिए क्या करना इसको घुमा देना है उसके बाद रास्ता इसका क्लियर हो जाएगा अगर सॉल्वेंट हलका फुलकल लगा होगा तो ठीक है और ऐसे ही बंद हुआ अगर आप छोड़ देते हैं तो फिर अगर खुला रहेगा सॉल्वेंट लग जाएगा तो यह ठीक से बंद नहीं होगा और अगर देके यूनियन लगाएंगे यूनियन दोस्तों इसलिए लगाया जाता है ताकि यह टैंक को खोल के अलग किया जा सके और साब सफाई कर सके बिना पलंबर को बुलाए है अधिये यह सवाइज का यूनियन है लगाने है और पहले चेक करेंगे ब्लेक वासर यहां पर नहीं होगा कोँ अज canoe करते हैं अधिया अब serio नियुम्हम्ter zor rhagory भेते हैं। टंइ को फोल की अलग कर सके हम साफ सपाइज का कि इनलेट आउटलेटू में दोनों में ढूम को साथी कर देंक करल दिया है है एकल ग्रवल यहां पर इन प्रेख़ कर देंगे लट Katrina कर देंगी अब इसकी इट सबस्क्राइब यह देखेए आउटलिट वहां पर मैं कनेक्ट करूँगा यह पाई दोस्तों कहां से निकालना है वो भी बताऊंगा यह देखेए यह इनलेट वाला है अब यहां पर यहां भी दोस्तों सबसे पहले यूनियन ही लगाएंगे देखें यहां पर चार इंच का टुकड़ा दिया उसके बाद यहां पर युनियन लगाएंगे ज्यादा लंबा पाइब नहीं लगाना है अब दोस्तो इसको ले जाके वह जो इनलेट वाला में पाइब आ रहे हैं यहां पर इसको करेक्ट करेंगे कि देखें यहां पर इनलेट को करने करने के लिए इसको में इस तरह से नीचे लिया ठीक है क्योंकि यहां पर दूस्तों यह जो अगर इसको मैं इस तरह से हवा में रखोंगा देखिए मैश तो देखे यह गलत होगा ठीक है इसलिए इसको मैं यहाँ पे लिए अपट से ह्वान में ऊथाना है वन्न होसी ६ंदर भी आते है तो फैंप अब देखें यहां पर लगा लिए नीचे में अब यहां में यह पाइप कनेश करूंगा मैं यह लंबा वाला अब देखें यहां पर पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो गया है यहां से आरा है एक अलबो देखें इधर लिया में यह देखें एक यहां पर दिया है कि यहां पर यूनियन देखें इसको मैं कनेक्ट कर दिया उसके बाद दोस्तों बारी है आपको कहां निकालना है यहां से निकालना यहां से यहां पर देख रहा है और कितना ऊपर लगाना तो भी मैं अभी आपको बता रहा हूं टैंक के लेबल से अब यहां पर दूस्तों सबसे पहले हम टी लगाएंगे सवाइंच का यह डिखे यह टी है ना क्योंकि एयर पाइप मुझे यहीं पर खड़ा करना है तो यहां पर टी लगेगा पहले अब देखिए यहां पर टी में इस तरह से पाइप के लिए इसको में खड़ा कर रहा हूं और अभी बता रहा हूं को कितना उपर इसको कट करना है देखिए यहां पर इस तरह से लगा दिया मैं और यह काफी ज्यादा उपर है तो ज्यादा उपर रखेंगे हवा में तो भी टूटेगा और आप देखिए इसको कितना उपर रखना है देखिए यह टैंग का लेबल है ठीक है यह साड़े-तीन फिट के उपर आ रहा यह टै तो इससे कम से कम आपको ड़ल फिट रखना है और मैक्सिमम इसको आप यहां पर दो फिट पर रखेंगे तो देखेंगे अब अगर आप इसको टैंक के लेबल ही अगर कट करते हैं यानि कि इसका जो लेबल यहां अगर कम होगा तो पानी ओबछलोगा या फिर इसका जो एयर पाइप का हाइट अगर कम रखेंगे तो क्या होगा जब कोई टेपक ओपन करेगा नीचे तो तो क्या अपने देखा इसको ऐसे खुला नहीं छोड़ना है तो इसके इंदर कुछ डाल देंगी ब्लॉक में प्लॉक जायेगा फाइप में अब देखें यहां पर टी लगाएंगे इस तरह से पीछ प्रेचे को लगा दिया अब इसके दर कुछ जायगा नहीं और देखें अब यहां से भी कुछ ज देखें यहां पर फोटी फाइब है टुकड़ा इस तरह से यहां पर आपको लगा लेना है कि अगर देखें इस तरह से यहां पर लगा दिया और एयर दोस्तों अभी यहां से इस तरह से एयर लेगा पास करेगा यहां से इधर से ठीक है अब इसके अंदर कोई भी जानवर च लगा है तो अभी कैंनक्स पूरी तरह से हो गया है इस तरह से क्य क्योंगे प्रॉपर तरीके से प्रेशर में कोई भी तरह pessimism. तो आज की शिमें बल्राइब करने नहीं आएगा जो कुछ है, सब다면 में आया होगा समझने में कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट सिक्सर में अपना कोश्चन टाइब करिए उसका रिपलाई करने की कोशिस करूंगा मैं और साथ में ही दोस्तों आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए बेल काड़ की किसा दो